Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, एक और स्टाफ़ नर्स की वैकेंसी के साथ हम यहाँ पर आ चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पद नाम स्टाफ़ नर्स दिया हुआ है, विभाग का नाम चिकित्सा शिक्षा और आवेदन की लास्ट डेट जो है वो क्या रखी गई है, यानी कि फॉर्म सबमिट करने की लास्ट डेट रखी गई है 16 सितंबर 2022 यहाँ लास्ट डेट है। तो 16 सितंबर 2022 तक आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर कुल वैकेंसी 14 निकाली गई है। तो फ्रेंड्स, पूरी अपडेट को हम यहाँ इस वीडियो में कवर करेंगे। इसमें हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन यहाँ पे अप्लाई कर सकता है, कहाँ से ये वैकेंसी निकाली गई है, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी और कैसे अप्लाई करना है, इन सब की जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखें और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं दिया गया है स्टाफ़ नर्स की वैकेंसी है, चिकित्सा शिक्षा विभाग के अंतर्गत वैकेंसी रहने वाली। लास्ट डेट की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ऊपर आपको दे दी गई है, 16/9/2022 इसकी लास्ट डेट रखी गई है। और जो यहाँ पे वैकेंसी कब की जो पोस्ट निकाली गई थी 31 अगस्त 2022 को यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी कर दी गई थी। कुल वैकेंसी यानी कि total post number of post कितनी है यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं, 14 दी हुई हैं, 14 पद यहाँ पर रहने वाले हैं। तो 14 वैकेंसी यहाँ पर स्टाफ़ नर्स की निकाली गई हैं। अब यहाँ पर इसकी क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वालिफिकेशन दी गई है। क्वालिफिकेशन में आपकी अनिवार्य योग्यता क्या रहनी चाहिए, आप देख सकते हैं शिक्षा समूह ग्रेजुएट होना चाहिए, नर्सिंग से नर्सिंग का यानी कि बीएससी नर्सिंग वाले कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको क्लियर कर देना चाहते हैं, BSc nursing all subject graduate है तो, या फिर आपके पास डिप्लोमा है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं नर्सिंग का, यानी कि diploma in general nursing all subject से है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर BSc nursing candidates, PB BSc nursing candidates और जीएनएम कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पर क्वालिफिकेशन आपकी क्लियर हो चुकी है, BSc nursing, PB BSc nursing, GNM या बीएससी ऑनर्स जिन्होंने किया है वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इस अब यहाँ पर देख सकते हैं कार्य का विवरण भी यहाँ पर आपको बता दिया गया है कि आपको कौन-कौन से कार्य करने हैं। स्टाफ़ नर्स की वैकेंसी है। अब यहाँ पे वैकेंसी कहाँ से जारी की गई इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ले लेते हैं और कितना सैलरी आपको मिलने वाली है इसकी इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पे ले लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं कौन-कौन यहाँ पर अप्लाई, अप्लाई कर सकता है, मेल, फीमेल और पीएच कैंडिडेट्स और जो एक्स सर्विसमैन यानी कि भूतपूर्व सैनिक खिलाड़ी हैं, एक्स सर्विसमैन वगैरह, भूतपूर्व सैनिक और एक्स आर्मी और स्पोर्ट्स पर्सन यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सभी के लिए यहाँ पे वैकेंसी रहने वाले सभी कैटेगरी से कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं।
सैलरी आपको यहाँ पर आप उन्नीस हज़ार पाँच सौ सत्तावन रुपये यहाँ पर आपको सैलरी दी जाएगी स्टाफ नर्स की। यहाँ पर उन्नीस हज़ार रुपये, साढ़े उन्नीस हज़ार रुपये आपकी सैलरी यहाँ पर रहने वाली है। एज लिमिट की बात करें तो न्यूनतम एज रखी गई यानी कि मिनिमम एज एटीन ईयर्स और मैक्सिमम फोर्टी ईयर्स, यानी कि अट्ठारह से चालीस के बीच में अगर आप हैं तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। सेक्टर क्या रहेगा, मेडिकल हेल्थ केयर रहेगा। एक्सपीरियंस यहाँ पे आप देख सकते हैं मांगा गया है दो साल का, तो दो साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर होना मस्ट है। तो दो साल का एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे वैकेंसी कहाँ निकाली गई, इससे निकाली गई है तो आप देख सकते हैं यूपी की ये वैकेंसी है। उत्तर प्रदेश में ये फिरोजाबाद से वैकेंसी रहने वाली, फिरोजाबाद डिस्ट्रिक्ट में ये वैकेंसी रहने वाली है स्टाफ नर्स की। क्वालिफिकेशन में यहाँ पे आप डिटेल्स देख सकते हैं, दिया गया बीएससी ऑनर्स नर्सिंग है तो अप्लाई कर सकते हैं, बीएससी नर्सिंग है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, जीएनएम है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। और साथ में आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, टू इयर्स का आपका एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। साथ में आपका यूपी स्टेट नर्सिंग काउंसिल का यू यानी कि UP state medical faculty council से आपका रजिस्ट्रेशन, यूपी का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और टू ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास होना ज़रूरी है, तभी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है इसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर हम दे दें, यहीं पर आप देख सकते हैं आवेदन करने के लिए लिंक दिया गया, यहाँ से भी आप कर सकते हैं। अब सबसे पहले बता दें वैकेंसी किस कैसे आप देख पाएंगे, तो ये वैकेंसी आपको सेवा योजन के पोर्टल पे मिलेंगी। रोजगार संगम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आपको ये वैकेंसी की डिटेल मिलेगी। अब कैसे देखना है मैं आपको यहाँ पर एक बार चेक करके बताता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पर Sevayojan dot U P dot N I C dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है। आप ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे देख सकते हैं, Sevayojan dot U P dot N I C dot in है। इसके थ्रू आपको इस पोर्टल पे आना है। सेवा योजन का ये पोर्टल है। यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं चार ये ब्लॉक्स दिए हुए हैं। इनमें आपको आउटसोर्सिंग ऑब्लिक प्राइवेट जॉब्स पे यहाँ पर क्लिक कर देना है, जो यहाँ पर दिया गया है। इस पर आपको जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं पेज ओपन हो रहा है, तो कुछ ऐसा इंटरफेस यहाँ पर ओपन होगा। थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी डिटेल्स दिख रही हैं। इसके बाद अभी यहाँ पर वैकेंसी की डिटेल्स आप देख सकते हैं, यहाँ पे आने स्टार्ट हो गई है। अब इसमें आप देख सकते हैं, इसको आगे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक पेज पे दस नोटिफिकेशन ही दिखा रहा है, तो यहाँ पर आपको ये नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अब चाहे पेज नंबर वाइज आप आगे बढ़ें या फिर आप डायरेक्ट प्रतिपृष्ठ आप मान लीजिए यहाँ पे सौ वैकेंसी की डिटेल लगा दें कि सौ नोटिफिकेशन मैं एक पेज पे देखना चाहता हूँ, तो यहीं से आप क्लिक कर देते हैं।
तो इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे तो 24 नंबर पे ये वैकेंसी यहाँ पे देख सकते हैं, वाजपेयी ट्रेडर स्टाफ़ नर्स लिखा है। last date आपको यहाँ पर दी गई, थर्ड पार्टी का नाम यहाँ पे दिया गया है और ये वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। तो इसको यहाँ से हम ओपन कर सकते हैं। Twenty four number page number three पे आपको मिल जाएगी, नहीं तो आप इसको स्क्रॉल डाउन क्योंकि यहाँ पे वैकेंसी ये अपडेट्स जैसे इसमें बढ़ती हैं तो वैकेंसी पीछे पेज पे चली जाती हैं। तो इसको इसको यहाँ से ओपन कर लेंगे तो यहाँ से वैकेंसी आपको मिल जाएगी। उसके बाद आवेदन के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, आवेदन करने के लिए भी यहाँ पे लिंक दिया गया है। तो यहाँ से आप आवेदन पे जैसे क्लिक करेंगे तो कुछ इंटरफेस आपके सामने ऐसा आएगा। यहाँ से आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड बनाना पड़ेगा। उससे पहले सबसे पहले क्योंकि यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है सेवा जोन के पोर्टल पर, तो पहले आप अगर नए हैं तो इस पर अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड बना लें, उसके थ्रू ही आप यहाँ पर लॉगिन करके अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ से न्यू यूज़र साइन अप करने के लिए आप जैसे क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ डिटेल्स फिल करनी होंगी। फिर आपका रजिस्ट्रेशन का स्टेप स्टार्ट होगा, जिसमें कि आपको छः से सात स्टेप फॉलो करने होंगे। पहले यहाँ पर आपका नाम, mobile number, email ID, user ID और ये सब क्रिएट कर लेना है। तो आपका यूज़र आईडी और सब क्रिएट हो जाएगा पासवर्ड। उसके बाद आप लॉगिन करेंगे, तब जाकर आप वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन अप्लाई करने से पहले आपको सात से आठ स्टेप फॉलो करने होंगे जब आपका पूरा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा सेवा योजना के पोर्टल पर। उसमें आपकी बेसिक डिटेल्स वगैरह नए कैंडिडेट्स के लिए है, जिन्होंने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर रखा है उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है। तो वो कैंडिडेट्स जो नए हैं वो यहाँ पर छः सात स्टेप फॉलो करेंगे, पहले वो सारी चीज़ें प्रोसेस पूरा कर लेंगे, उसके बाद ही यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। तो ये मैंने डिटेल्स से इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर दी है। I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।